हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन बहुत ज़्यादा सिंपल भी है। आपको मैं आज बताने वाला हूं कि आपके पास अगर लेटेस्ट iPhone है, चाहे iPhone 13 सीरीज़ हो, चाहे iPhone 12 सीरीज़ हो, 13 या 12 की प्रो सीरीज़ हो, या पुराने से पुराना iPhone हो, iPhone 6s क्यों ना हो, हर iPhone की प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। iOS 15 पे आपने अपने iPhone को अपडेट करने के बाद अगर आपका iPhone जो है वो हीट अप हो रहा है, उसके अंदर जो है आपको हैंगिंग प्रॉब्लम आ रहा है, लैग हो रहा है, गेम में दिक्कत आ रही है, एप्लीकेशन सही तरीके से नहीं चल रहे, क्रैश हो रहे हैं, Phone का जो स्क्रीन है वो स्टक हो रहा है, जितने भी प्रॉब्लम्स है, चाहे वो नेटवर्क इशू हो, चाहे वो हीटिंग हो, बैटरी ड्रेन हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, हर प्रॉब्लम का जो एक सोल्यूशन है वो मैं आपको देने वाला हूं और फ्री ऑफ कॉस्ट आप इसको कर सकते हैं अपने घर बैठे, कोई भी सर्विस सेंटर में आपको जाने की जरूरत नहीं है। ये जो प्रॉब्लम का सोल्यूशन है दोस्तों, ये iOS 15 का जो फर्स्ट वर्जन है यानी कि 15.0 से लेके 15 का जो एंड वर्जन आएगा यानी कि iOS 16 आने के पहले वाला वर्जन भी हर एक वर्जन के लिए एप्लीकेबल होगा। तो पूरे साल आप इस वीडियो से फायदा उठा सकते हैं। जब भी प्रॉब्लम आएगा, ये जो सोल्यूशन है इसको आप करना, आपका प्रॉब्लम जो है 100% सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों ये जो वीडियो है इसके अंदर जो मेथड बता रहा हूं इसके लिए आपके पास आपका iPhone होना चाहिए, क्योंकि उसका प्रॉब्लम आपको सॉल्व करना है। उसके बाद दोस्तों आपके पास एक इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। अगर इंटरनेट कनेक्शन नहीं है तो आप ये चीज़ नहीं कर पाएंगे। आजकल सभी के पास होगा, जब है तभी आप मुझे देख पा रहे हैं। और तीसरी चीज़ यहाँ पे आपके पास होनी चाहिए एक मैकबुक या फिर एक विंडोज़। विंडोज़ का पीसी, विंडोज़ का Laptop, कुछ भी चल जाएगा, मैकबुक चल जाएगा, मैक मिनी चल जाएगा, आईमैक चल जाएगा, कुछ भी रहेगा तो चल जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपके पास होनी चाहिए एप्पल की ओरिजिनल लाइटनिंग केबल या फिर कोई भी MFI certified lightning cable. तो यहाँ पे अगर आपके पास नहीं है, ओरिजिनल वाली खराब हो गया, आपके पास कोई चालू केबल है तो उसका इस्तेमाल नहीं करना है, आपको ओरिजिनल केबल यूज करना है, या फिर एप्पल की MFI certified cables जो कि दूसरे मैन्युफैक्चरर्स बनाते हैं वो आपको यूज करना है। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप इसको परचेस कर सकते हैं। तो विंडोज पीसी, मैक है, आपका iPhone है, MFI केबल है, इंटरनेट है, तो आप जो है इस पूरे प्रोसेस को बहुत ही इजीली कर पाएंगे। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। ओके गाइस, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपने iPhone को जो है ये कनेक्ट कर लेंगे हम पीसी या मैक के साथ एक एप्पल सर्टिफाइड केबल के साथ। अब यहाँ पे जैसे ही आप इसको कनेक्ट कर लेंगे अपने पीसी या मैक के साथ, अपने विंडोज पीसी आपको इंस्टॉल कर लेना है iTunes, जो कि एप्पल का अपना खुद का सॉफ्टवेयर है। अगर नहीं है आपके पास तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप इसको डाउनलोड इंस्टॉल कर सकते हैं। और अगर आपके पास मैक है तो सिंपली आपको फाइंडर ओपन कर लेना है। फाइंडर है तो फाइंडर ओपन कर लो, विंडोज है तो iTunes ओपन कर लो। जैसे ही आप फाइंडर ओपन करेंगे, iTunes ओपन करेंगे, आपको यहाँ पे सेम स्क्रीन नजर आएगी। आपका iPhone यहाँ पे कनेक्टेड है, तो यहाँ पे आपको जो है इसका सॉफ्टवेयर वर्जन दिखाएगा, जो भी लेटेस्ट होगा उस टाइम पे वो नजर आएगा। जैसे आज के तारीख में इस वीडियो को बनाने के टाइम पे है iOS 15.0.2, उस टाइम पे कुछ भी हो सकता है, इससे आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए। आपको जो मेथड बता रहा हूँ सभी वर्जन के लिए सेम रहेगा। अब यहाँ पे दोस्तों नीचे आप देखेंगे तो बैकअप्स का ऑप्शन है, जहां पे आपको backup your most important data to your iCloud है या फिर टू दिस मैक है या फिर पीसी लिखा रहेगा, तो इस पे क्लिक कर लो, एनक्रिप्ट लोकल बैकअप पे क्लिक कर लो। यहाँ पे जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपको एक पासवर्ड एंटर करने बोलेगा, उस पासवर्ड को आप कहीं भी लिख के रखो, क्योंकि आप अगर वो भूल गए तो अपना बैकअप जो है उसको वापस अपने iPhone पे इंस्टॉल नहीं कर पाएंगे, आपका डेटा लॉस हो जाएगा।
ये नहीं करना है तो आपको लिख के रख लेना है। अब यहाँ पे जब आपका बैकअप जो है दोस्तों बन जाएगा, उसके बाद दोस्तों आपको बैकअप नाउ पे क्लिक कर लेना है, आपका बैकअप बन जाएगा। और बैकअप जब बन जाएगा तो यहाँ पे आपको नजर आएगा last backup to this Mac today at 9:54 PM। Mac की जगह पीसी रहेगा तो विंडोज अगर आपके पास है तो वहां पे पीसी लिखा आएगा। उसके बाद एक बार चेक करने के लिए आप मैनेज बैकअप्स पे क्लिक कर लीजिए और यहाँ पे आपको अपने iPhone का नाम और उसका बैकअप जो है और टाइमिंग के साथ नजर आएगा। इसके बाद इसको ओके करके जो है बंद कर दीजिए। अब हमको हमारे iPhone को रिकवरी मोड में डालना है। रिकवरी मोड में कैसे डालना है ये हर iPhone के लिए जो है अलग होता है। iPhone 8 जो मॉडल है, iPhone 8, 8 plus, iPhone 10, iPhone 10R, 10s, 10s Max, iPhone 11 की पूरी सीरीज, iPhone 12 की पूरी सीरीज, iPhone 13 की पूरी सीरीज के लिए ये मेथड है कि आपका iPhone जो है वायर के साथ आपके पीसी या मैक के साथ कनेक्टेड होना चाहिए iTunes या फिर फाइंडर में। और यहाँ पे आपको ये वॉल्यूम अप बटन दबाना है, डाउन दबाना है। उसके बाद ये स्लीप वेक की जो होती है साइड का बटन, इसको प्रेस एंड होल्ड करके रखना है। कब तक होल्ड करके रखना है? जब तक कि आपका iPhone जो है रिकवरी मोड में रीबूट नहीं हो जाता। एप्पल लोगो आने पे आपको अपने Phone का इस बटन को छोड़ना नहीं है, प्रेस एंड होल्ड करके रखना है जब तक कि रिकवरी मोड वाला स्क्रीन है वो आपके सामने नहीं आ जाती। अब यहाँ पे रिकवरी मोड की स्क्रीन आ गई है तो मुझे यहाँ पे जो है अपना हाथ यहाँ से हटा लेना है। लेकिन अगर आपके पास पुराने आईफोन्स है तो जो डिस्प्ले पे आपको मैं दिखा रहा हूँ उसको ध्यान रख लीजिए। यहाँ पे आपको इनको रिकवरी मोड में डालने के लिए, जैसे अगर आपके पास iPhone 7 या 7 प्लस मॉडल है तो वॉल्यूम डाउन बटन और जो स्लीप वेक की है उसको प्रेस एंड होल्ड करके रखना है, बाकी सब सेम रहेगा। और अगर उससे पुराना iPhone है जैसे iPhone 6s या iPhone SE first generation, तो आपको जो है होम बटन और जो साइड का बटन है वो प्रेस एंड होल्ड करके रखना है। अब ये मत पूछना कि iPhone 6s है तो भाई 6s प्लस के लिए क्या है, सेम ही रहेगा क्योंकि 6s और 6s प्लस सेम मॉडल्स है। अब जैसे रिकवरी मोड में अपने Phone को आप डाल देंगे दोस्तों, तो यहाँ पे आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे आपको देख लेना है कि यहाँ पे आपको बोलेगा कि आपके Phone के साथ कोई प्रॉब्लम था, अपडेट करना चाहते हो, restore करना चाहते हो, आप clean install करना है तो restore कर लो, अपडेट भी कर सकते हो, लेकिन सिर्फ आपका लेटेस्ट iOS वर्जन इंस्टॉल होगा, लेकिन सारा डेटा आपके Phone का क्लियर नहीं होगा। हमको क्लियर करके जो है फिर से बैकअप को री इंस्टॉल करना है तो यहाँ पे हम restore पे क्लिक कर लेंगे। restore पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे फिर से आपको पूछेगा कि restore एंड अपडेट करना है कि आपका सारा डेटा यहाँ पे लॉस हो जाएगा, क्योंकि हमने बैकअप बना लिया तो हमको डरने की कोई जरूरत नहीं है। restore एंड अपडेट पे क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों टाइम लगेगा आपके सॉफ्टवेयर को डाउनलोड होने के लिए, तो यहाँ पे मैंने पहले से ही डाउनलोड करके रखा है, तो यहाँ पे एक्सट्रैक्टिंग सॉफ्टवेयर लिखा रहा है, लेकिन आपने जब फर्स्ट टाइम ये चीज़ करेंगे तो छह जीबी के आसपास का सॉफ्टवेयर होगा, तो मेक श्योर कि आपका जो वाईफाई कनेक्शन है, इंटरनेट कनेक्शन है वो फास्ट है, और फिर इसको पूरा डाउनलोड होने दीजिए। 10 से 15 मिनट का टाइम लगेगा और ये आपके पीसी या मैक में डाउनलोड हो जाएगा और एक्सट्रैक्ट होगा आपके iPhone के ऊपर। अब यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आपके iPhone पे जो है एप्पल लोगो आ जाएगा और यहाँ पे नीचे एक स्टेटस बार आएगा जिसमें आपको जो प्रोग्रेस है आपका वो नजर आएगा कि कितना हो गया। तो अब इसको बिल्कुल भी आपको छेड़ना नहीं है, अपने मैक पीसी को भी छेड़ना नहीं है और अपने iPhone को भी छेड़ना नहीं है। इसी तरीके से इसको छोड़ दीजिए, कंप्लीट डेटा जो है आपका लॉस हो जाएगा और नया जो iOS वर्जन है वो clean install हो जाएगा एकदम फिर से। उसके बाद जो है मैं आपको तरीका बताऊंगा आपका डेटा वापस पाने का। अब यहाँ पे गाइज अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे एक मैसेज आया है आप लोगों के लिए, यहाँ पे आपका iPhone जो है ये restore कर दिया गया फैक्ट्री सेटिंग्स पे और ये रीस्टार्ट भी हो रहा है। तो आपके iPhone को जो है कनेक्टेड ही आपको रखना है, कुछ भी जो है यहाँ पे मस्ती मत करना, इसी तरीके से इसको छोड़ देना। और यहाँ पे आप देख सकते हैं अगेन ये आपको जो है प्रोग्रेस बार नजर आ रहा है, इसको कंप्लीट होने दीजिए, आपका iPhone जो है अपने आप स्टार्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों मेरा iPhone जो है ये स्टार्ट हो गया और यहाँ पे दिखा रहा है कि मेरे ये एप्पल आईडी के साथ जो है लॉक्ड है। क्यों ऐसा है? क्योंकि यहाँ पे मैंने फाइंड my iPhone जो है ऑफ वगैरह नहीं किया था, तो ये चीज़ आपको करने की जरूरत नहीं उस टाइम पे। अब जो है दोस्तों ये लैंग्वेज वाली स्क्रीन को छोड़ दीजिए और अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे ध्यान दीजिए। यहाँ पे जो है आपको फिर से iTunes ओपन कर लेना है या फिर फाइंडर के अंदर इस लोकेशन पे अपने iPhone को सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे आपको ये एप्पल आईडी और पासवर्ड पूछ सकता है अगर आपने फाइंड my iPhone off नहीं किया था मेरी तरह, तो यहाँ पे अपना एप्पल आईडी और पासवर्ड एंटर कर लीजिए। यहाँ पे हमने इस तरीके से इसको क्यों किया है, क्योंकि हमारा जो बैकअप है हमारे मैक पे ऑलरेडी बना हुआ है, आपके भी पीसी या मैक पे बना हुआ रहेगा। तो यहाँ पे जो है हमको उसी बैकअप को यहाँ पे रीइंस्टॉल करना है, वरना हमारा iPhone जो है फॉर्मेटेड मोड में ही रहेगा। तो यहाँ पे अब आप देखेंगे अपने एप्पल आईडी और पासवर्ड को डालने के बाद अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे, तो यहाँ पे setup as a new device का ऑप्शन है, जो कि ऑब्वियसली आप नहीं करेंगे क्योंकि आपको बैकअप जो है वहीं से restore करना है। तो यहाँ पे आपकी जो लिस्ट ऑफ बैकअप्स है उसमें आपका जो लेटेस्ट बैकअप है वो आपको चूज कर लेना है और कंटिन्यू पे क्लिक कर लीजिए। यहाँ पे अपने बैकअप का पासवर्ड जो आपने डाला था, मैंने आपको पहले बताया था, वो याद रखना है आपको, तो उसको जो है यहाँ पे आपको एंटर कर लेना है और restore पे क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे दोस्तों आपके Phone पे लिखा आएगा restore इन प्रोग्रेस, तो इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए जब तक ये restore नहीं हो जाता प्रॉपरली। ओके गाइज, उसके बाद जो है restore प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे कुछ नहीं दिखाएगा और यहाँ पे आपका iPhone जो है वो रीबूट हो जाएगा और एप्पल लोगो आ जाएगा। इसको जो है कंप्लीट होने देना, बिल्कुल भी आपको इसको इस केबल से और अपने कंप्यूटर या मैक से, पीसी से डिस्कनेक्ट नहीं करना है। ये प्रोसेस को कंप्लीट होने देना, एकदम सब्र रखना, पेशेंस रखना। ओके दोस्तों, तो सब्र का फल होता है मीठा और यहाँ पे ये स्क्रीन आ जाएगी जब आपका restore प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। पूरा बैकअप जो है यहाँ पे हो गया है रीइंस्टॉल और आपके iPhone पे लिखा आएगा स्वाइप अप करने के बाद restore कंप्लीटेड। तो यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर लीजिए। इसके बाद आपको फेस आईडी सेटअप करने बोलेगा, कुछ चीज़ें हैं जो आपको फिर से सेटअप करनी है तो इसको सेटअप लेटर कर देता हूँ। इसके बाद आपके लिए एक पासकोड ऑप्शन आ जाएगा जो आपको यहाँ पे सेट कर देना है, तो 000 अपना जो पासकोड था वो हम फिर से यहाँ पे एंटर कर लेते हैं। अब यहाँ पे हम लोग को एग्री करते हुए जो है चले जाना है, एनेबल लोकेशन सर्विसेज, जो भी रेगुलर फर्स्ट टाइम आप iPhone सेटअप करते हैं उस हिसाब से यहाँ पे सारी चीजें सेटअप करनी है। लेकिन आप यहाँ पे एक चीज देखेंगे, आपके जितने एप्लीकेशन है वैसे के वैसे है, बस ये री इंस्टॉल हो रहा है फिर से, यानी कि नए सिरे से। अब यहाँ पे हम फोटोज भी चेकआउट कर लेते हैं, तो हमारे फोटोज जो थे वैसे के वैसे, हमारे जो वीडियोज है वैसे के वैसे, यानी कि कोई भी डेटा हमारा लॉस नहीं हुआ है। अभी सारे एप्लीकेशन री इंस्टॉल हो जाएंगे सब प्रॉपर तरीके से, क्योंकि सब डिलीट हो चुके थे, लेकिन वापस आ जाएंगे और आपका iPhone वैसे का वैसा हो जाएगा। लेकिन अब इसके अंदर कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी, चाहे आप iOS 15 पे हो या किसी भी iOS version पे हो, तरीका यही रहेगा, सेम रहेगा। इसको बोलते हैं clean install. तो देखा आपने दोस्तों iOS 15 का clean installation सेटअप। इसमें मैंने जो आपको स्टेप्स बताए वो स्टेप बाय स्टेप आपको फॉलो कर लेना है। पुराने iPhones के लिए मैंने रिकवरी मोड में कैसे डालना है वो भी बताया, तो पॉज करके आराम से देख लो। जैसे नए iPhone के अंदर वॉल्यूम अप डाउन और स्लीप वेक की है, जब आप Phone को कनेक्ट करके रखते हैं। वैसे पुराने iPhone में थोड़ा अलग मेथड है, वो भी मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। तो सारे स्टेप्स एकदम क्लियर है, आप इजीली इसको कर सकते हैं डाउनलोड एंड इंस्टॉल जैसे तरीका मैंने बताया उस तरीके से। ये क्लीन इंस्टॉलेशन का जो मेथड है दोस्तों, इसके अलावा जो दूसरा मेथड था अपडेट वाला, वो भी आप कर सकते हैं, लेकिन क्लीन इंस्टॉलेशन जरूरी है ताकि आपके सारे एप्लीकेशन जो है डिलीट हो जाए और री इंस्टॉल हो जाए आपके iPhone में। बस छोटी मोटी चीजें हैं जो आपको सेटअप के टाइम में डालनी पड़ेगी, जैसे आपका एप्पल आईडी हो गया या फिर आपका फेस आईडी फिर से आपको सेटअप करना पड़ेगा। अदरवाइज सारी चीजें जो है वैसी की वैसी डिट्टो आपके iPhone में आ जाएगी, कोई भी डेटा लॉस आपका नहीं होगा। तो ये था दोस्तों iOS 15 का क्लीन इंस्टॉलेशन का प्रोसेस। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद भी आएगा, समझ भी आएगा। अगर समझ नहीं आया तो फिर से वीडियो को देख लेना, जो भी नेसेसरी लिंक्स है वो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा तो उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.